हेलो स्टूडन आज हम देखने जा रहे हैं नाइन पोयम और पोयम का नेम है समुद्र कोंडून पढ़ लाए इसका मीनिंग है कि जो सागर है जो समुद्र है अब वो कैसे हुआ है तो चार दिवारों के अंदर जैसे कुछ दब जाता है समझ लो हम लोग डिब्बे में अगर कोईज रख देते है तो चीज का जो अस्तित्व है वो कैसे उस डिब्बे जितना ही होता है उस डिब्बे में अब वो कै अधों हो जाती है कोई चीज तो वैसे यहाँ पे जो समुद्र है वो बोल रहा है खुद से कि अब मैं क्या हुआ हूँ तो इस शहरी जीवन में जो का जो जीवन है तो उसमें अब मैं बंदिस्त हो चुका हूं जो उची उची इमारते है जो लंबे चोड़े रस्ते है उन पर जो गारिया जो चलती है तो इस सब चींजों में मेरा जो जीवन है वो अब क्या हुआ है तो बंद हुआ है मतलब मुझे आगे बढ़ने के लिए अब यहां जगा नहीं मिल रही है ऐसे समुद्रा में इस पोएम में बताना चाह रहा है तो इस पोएम के पोएट है वसंत आबाजी डहा के 1942 तो इस पोएम को हम लोग स्टार्ट करने से पहले जो हमारे जो पोएट है उनके बारे में हम थोड़ी सी यह देखेंगे इंफोर का रचुके है वांगमाइन कार्किर्द कावे लेखना पास उसरूं की गया। तो उनका जो वांगमाइन जू जीवन है उनके कहा से तो कविता लिखने से शुरू करी थी योग्या ब्रष्ट शुबवर्तमान शुन शेप चित्रनिपी है कविता संग रहा मतलब यह सब जो कविता है वो कविता संग रहे उनके अधो लोग प्रतिबद्ध आने मर्त्य या कादम बर्या या यात्रा अंतयार्त्रा है चिंतनात्मक ललित लेखन असे साहित्य प्रकाशित आहे बहुती चा समाज वेवस्ते ने मानवी जगनेतला जब पात्रीवर अनुट सोडले आहे तो यहां पर जो पोएट है वो हमें बता रहे कि जो हम लोग के अजुबजु मतलब परिसर्ब में हमारे सेराउंडिंग में जो समाज है जो सोसाइटी है तो उस सोसाइटी को यहां पर कुछ अलग ही जगहा पर लाकर रखा है इस शहरी जीवन ने मतलब इस भागदोड के जो जीवन है हमारा टेकनिकल युब में जितनी भागदोड इंसान की हो रही है यह सब चीजे देखकर हमारे पोएट जो है यहां पर असवस्त हुए है या युगा तिल मानमी दुख एका की पन जीवना तिल अस्तिरता दहशत सर्व व्यापी भई आने परादीनता या सारे चे चित्रन समुर्दानी समर्पक प्रतिमान सवापर असलेला भाशत केलेला है तो इस पोएट ने हमें क्या बताया है तो इस जीवन में जो मनुशों को दुख है एका की पन जो अकेला पन है भागदोड के जीवन में बहुत सारे जो लोग है जो यंग पीडी है वो दोड़ने के पीछे लगी है तो उस यंग पीडी की वजह से जो उनके माता-पिता है अब जो प्रोड हुए है और जो उनके बच्चे है जो अभी छोटे है उन्हें अब उन लोगों की जरूरत है अपने माता-पिता की तो उस टाइम पे उन्होंने से भागना मतलब कुछ हासिल करना यही वो लोग सोच रहे हैं और उस हासिल करने के लिए उनकी जो भागदो विशूस हो रहा है जीवनातिल अस्थीरता मतलब जीवन में जो अब अस्थीरता हुई है मतलब वो कहा रुकना है यह हमें नहीं पता चल रहा है तो इस सब चीजों से क्या हुआ है तो पोएट जो है हमारे अस्वस्त हुए है और वो अस्वस्तता उन्होंने इस पोएब म में हमें समझाने की कोशिश की है तैन ची भाषा आशिया चे अंतस्थर उल्गडून दाखो नारी आहे निसर गातील प्रतिमान सा वैशिष्ट पूर्ण वापर कर नारी आहे शाले यह मराटी शब्द कोश, समिक शब्द मराटी वांगमाई कोश आनि वांगमाई सद्या, संकल्पना कोश यहांचे संपाधन ही केलेला है तैन चा चित्रलिपी हा कावे संग्रह साहित्य अकादमी पूरसकार ने संमानित जालेला है तो उनका चित्रलिपी यह जो कविता संग्रहे संग रहे तो वो साहित्य अकादमी पूरसकार से सम्मानित हो चुका है अतसे जनस्थान पूरसकार आनि उतकुरुष्ट साहित्य निर्मिति चा महाराष्ट्र राज्य पूरसकार इत्यादी पूरसकार आनि तैना सम्मानित के लेला है तो महाराष्ट्र राज्य सरकार से भी पूरा पुरा पनी है। जीवन आए पानी मंजे जीवन इसका मिनिंग है पानी मतलब जीवन तो इस कविता में कवी ने हमें यहीं बताया है कि समुद्र जो है पानी जो है तो वो जीने का जीवन का क्या है तो प्रतिक है समुद्रा सार के अठांग जीवन जमा शहराचा महानगराचा मर्यादा मदे कोंडून पड़ते तेवा एनारी अर्स वस्तता कभी ने या कभी ते तुम व्यक्त के लिल्या है यहां पर जो कवी ने हमें जो बताया है समुद्रा सार के अठांग जीवन मतलब सागर जिसा जो हमारा जो जीवन है अठांग मतलब बहुत ही बड़ा विस्तिर्न जो हमारा जीवन है लेकिन वो जीवन हमारा शहरों में आकर और यह जो महानगर है उनमें आकर जो हमारा जो व मग्ण मगण हुए है को एतने इनिंवल किया ही वहाँ पर तो लग खुले से हमारा जीवन है वहकित है यह से नहीं पर ले पार हैं तो इसी से कभी हमारे व्यyuथित हुए है और ये जब चीजें कभी हमें यहाँ यहाँ पर बताना सबसदों trainee को लिगाLEcü बागड़ायला आंगन नसनार्या उत्तूंगा इमारती मदे बालपन अक्रसुन गेलिया है तो यहाँ पेस लाइन में पोयट हमें बताना चाहा रहे है कभी तो बागड़ायला बागड़ायला मतलब खेलने के लिए मतलब खेलने के लिए बच्चों लोगों को खेलने के लिए आंगन नहीं नहीं है उस वज़े से बच्चों का जो बालपन है वो आक्रस उनगे लिए है मतलब बालपन जो है उनका अब खतम हो रहा है मतलब बालपन क्या है कैसे जीना है बालपन कितने आनंद से कितने उससाह से खेलने में मस्ति करने में तो वो सब चीजे अब बच्चे लोगों को यहाँ पर नहीं मिल रही है तैसे वहाना सोबत रस्त्यावर अत्वा रेल्वे स्टेशन वर चा एवडैशा बाकका वर जो पे साथी बाल का ना आश्रेग हावा लागता है यह पाहूल सम्मुद्र अस्वस्त हो तो तो यहाँ पर पोएट यहाँ पर बता रहे हमें कि जैसे इम बिल्डिक्स में बच्चो लोगों को खेलने के लिए आंगर नहीं है उस वज़े से बच्चो लोगों का जो बालपन है तो वो क्या हो रहा है कि यहाँ पर खतम हो रहा है और उसी तरह से अरस्ते पर जो वाहन आ रहे हैं जा रहे हैं और रिल्वे स्टेशन पे जो चोटे चोटे जो बाक होते हैं जो बेंचे सोते हैं तो उस पर बच्चे जैसे बच्चे सोते हैं तो यह सब चीजे देखकर समूद्र जो है वो अस्वस्त हो रहा है मतलब समूद्र एक प्रतिक लिया है पोयट ने बलकि पोयट ही जो है वो समूद्र के थ्रू से हमें यह सब चीजे बता रहे हैं तो पोयट कहे रहे हैं कि यह सब जो चीजे हैं वो देखके क्या हो रहे हैं कि समूद्र अस्वस्त हो रहा है मोठें चा कार्यवेस्थ जगात बलकत होत जानारे बाल्य कभी अधिकस व्यत्थित करते चले तो बच्चों अब लोग हम पोयम देखेंगे कि पोयम में हमारे जो कभी है उन्होंने हमें इस समुद्र की थुरू से क्या बतानी की कोशिश की है तो यहां पर कभी जो है तो हमसे कह रहे कि अब समुद्र जो बोल रहा है तो वो हम लोगों को देखना है समुद्र कोंडून पढलाए गगन चुमी इमारती चा गजार समुद्र कोंडून पढलाए गगन चुमी इमारती चा गजार तो यहाँ पे पोएट बता रहे है जो समुद्र है वो कोंडून पढ़ ला है कोंडून पढ़ ला मतलब बंद हुआ है वो बंदिस्त हुआ है कहां तो गगंचुमी इमारती चाह गजा आड़ यह जो गगंचुमी जो इमारती है जो आसमान को जो इमारती जो बिल्डिंग्स चुने जा रही है उस वज़े से यह जो समुद्र है वो अब क्या हुआ है बंदिस्त हुआ है तो इस समुद्र को इस जो इमारत है इस इमारत जो बिल्डिंग्स है बिल्डिंग्स के उस तरफ उसे जाने के लिए जगा नहीं मिल रही है मतलब उसको उसे अलग रहा है कि अब उसकी जगा है जो जमीन है वो अब सीमित हुई है समुद्रों को क्या तो उसको अपनी लहरे जो है उन लहरों को उसको आगे बढ़ाना है लेकिन उसकी जो लहरे है वो आगे नहीं बढ़ सकती है नहीं बढ़ रही क्योंकि इतनी बड़ी बड़ी जो बिल्डिंग्स खड़ी हुई है तो उन buildings के वजह से जो समूद रहे वो अपसीमीत हुआ है उसे आगे मढ़ना है लेकिन वो आगे नहीं बढ़ रहा है इसलिए वह क्या हो रहा है तो व्याकुल हो रहा है यहाँ पर तो त्रस्त वाट्टो त्रस्त मतलब अब ठक चुका है तो त्रस्त वाटतों संध्याकाली मतलब दिन भर ये सब चीजे देखकर ये जो बिल्डिंग्स है उन बिल्डिंग्स को देखके रास्ते पे जो गाडिया आती है जाती है उने देखकर उन गाडियों से होने वाला प्रदूशन देखकर कारखानों के जो शाम के टाइम क्या हो गया है शिव बनी धाड़ी जिन्जा पिमोर्फफब accents行了 और इसल Right Or 911 और यह सब देखकर क्या हो रहा है तुद्ल tark और देखने में उसके जो बाल है समुद्र के रिखते हैं वह सब देंगर है है यह सब स्ञाने करते शिज भत बहां देखकर तो इस लाइन का मीनिंग है अब दिन बर ये सब चीजे देख देख के वो क्या होता है त्रस्त होता है ठक गया है और हताश पने और हताश होके ठक कर वो कहां देख रहा है अब इस बील्डिंग में जो 32 फ्लोर है उस फ्लोर पर एक बच्चा रहता है चोटा बालक है तो उस बालक को भी देख कर वो क्या हो रहा है त्रस्त हो रहा है व्यतित हो रहा है सागर उसे लग रहा है कि जैसे मेरा जीवन इन बिल्डिंग्स की वजह से सीमित हुआ है मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ उसी तरह ये जो बच्चा है उस बच्चे का जीवन भी मेरी ही तरह अब सीमित हुआ है इन बिल्डिंग्स की वजह से इस शहरी करन के वजह से इस गर्दी की माहोल की वजह से ये जो बच्चा है वो अपना जो बालपन है वो बालपन उसे जीने नहीं मिल रहा है उस बालपन का आनंद भी उसे लेने के लिए नहीं मिल रहा है मतलब ये बिल्डिंग्स की वजह से इस गर्दी इस माहल की वज़े से वो बच्चा जो है वो अंदर ही अंदर गुट रहा है जैसा बालपन उन्सा उन्सा पन अरुंद जाले आनि तैची तयला कलपना ही नहीं तो अब यहां पर इस लाइन में जैसा बालपन उन्सा उन्सा पन अरुंद जाले आनि तैची तयला कलपना जना ही तो इस लाइन में समुद्र मतलब पोईट ही हमसे बता रहे है कि जो बच्चा है उसका जो बालपन है जो वो क्या हुआ है तो अब उस बिल्डिंग की तरह उसका बालपन भी उन्चा उन्चा हुआ है और अरुंद हुआ है मतलब बढ़ तो रहा है वो बच्चा एज से बढ़ रहा है हाइट से भी बढ़ रहा है लेकिन उसके अंदर का जो मन है अंदर का मन अभी उसके नहीं बढ़ रहा है उसके मन को अभी आनंदर नहीं मिल रहा है वो अंदर से अपना बालपन न पर नहीं पर नहीं और जो बच्चा है उस बच्चे को भी समझ नहीं मतलब वрий संद नहीं पा रहा है कि मैं छोटा हूँ मुझे खेलना है मुझे आनंद व्यक्त करना है या पुल भी इसे या फिर इन एक फ्रेंघ बनानेहें मुझे बाहर जाके खेलना है क्योंकि ओ Kom अंगनी नहीं है, उसे खेलेने के लिए तो कहा खेलेगा, तो उसे वो नहीं समझ पा रहा है, बच्चा कि मुझे भी अपना बालपन जीना है, समुद्राचा डोल्यात, समुद्राचा डोल्यात ठकवाचा आभार उतरतेत, आनी शिनुन तो वर तो डोले, इमारती चा पलिकर समुद्राचा डोल्यात ठकवाचा आभालेत, आनी शिनुन तो वलो तो डोले, अब ये चीजे जो है, दिन बर ये जो चीजे समुद्राचा डेख रहा है, सागत, ये जो गंगन चुमी इमारत है, रास्ते पे जो गाडिया आ रही है, जा रही है, जो द्वनी प्रदूशन हो रहा है, एर प्रदूशन हो रहा है, नौइस पोलूशन हो रहा है, ये सब चीजे जो समुद्राचा डिन बर देख रहा है, अब वो देख देख के क्या हुआ है, ठक गया है, आस्मान जितना आभा उतरत, ये तो मतलब आस्मान जितना जो ठकव इत्ना और वो उन्ही आखों से अब वो क्या कर रहा है आणी उस ठके हुए आखों से अब वो इधर ओधर देख रहा तो अब उस दुख से आसमान जितना दुख अपने आखों में लेकर वो अपने आखे घुमा रहा है और देख रहा है क्या देख रहा है तो इस इमारत इस बिल्डिंग के पीछे जो रस्ता है उन रस्ते पे ठक लेल्या मानसां चे पाए जो चल कर जा रहे हैं उन चल कर जाने वाले लोगों के जो पे ठक गए है उन पेड़ों को उन ठके हुए पेड़ों को वह समुद्र अब देख रहा है बस चीज़ा के रस्ते पे जो बस आ रहे है जा रहे है उन बस के वो चाको को मतलब उनसके टायर्स को देख रहा है समुद्र अस्वस्त हून जा है जो बसेस के मतलब आ रहे है जा रहे है फास्ट तरीके से और उसके टायर्स को यह सब चीजे देकर समुद्र क्या हो रहा है स्वस्त हो अब यह समुद्र ने देखी है सागर ने देखी है अब वो ठक गया है अब वो ठक गया है पिर अपने अंदर अपने मन से ही वो बात कर रहा है और अपने मन में ही अब वो गूमने लगा है मतलब बाहर जाने के लिए तो उसको जगा है नहीं बड़ी बड़ी बिल्डिक से रास्ते है रास्ते पर चलने वाले जो वाहन है जो गारिया है यह सब चीजों में अब वो त जाना है जहां उसको गोमना है वो सब चीजे वो अपने मन में ही देखकर अपने मन मन को दिलासा देकर अंदर ही अंदर वो समुद्र गूम रहा है शहरात ले रस्त्यावरून अब अपने मन में ही देखो शहरात ले रस्त्यावरून वस्त्यामदून उशिरा परियंतर रात् मतलब वो अपने मन में ही घूम रहा है लेकिन मन में इमेजिंग कर रहा है कि वो अप कहा घूमने जा रहा है रस्त्यावर, शहरों पे जो रस्ते है उन रस्ते पे मैं घूम रहा हूं मतलब अपने मन को वो दिलासा दे रहा है रस्त्या वरुन वस्त्या मदुन शहरों में जो बस्तिया है उस बस्तियों में से और शहर में जो रास्ते हैं उन रास्तों पर से घूम रहा है कब तक उशिरा परियंता मतलब देर रात तक तो बस ले लास्तू स्टेशन वरल्या बाकावर एका की अब वो दिन बर घूम रहा है कहा पूरे शहर के रास्तों पर घूम रहा है शहरों के बस्तियों में घूम रहा है और घूम घूम कर अब वो ठक गया है और रात में देर रात तक वो बैठा है कहा पर स्टेशन वर ल्या बाकावर एका की स्टेशन पर जो प्लैटफोर्म होते है उन प्लैटफोर्म पर कुछ चेर्स रखे हुए होते है कुछ डेक्स रखे हुए होते है तो उस डेक्स पर वो एका की मतलब अकेले ही घंटो देर तक वो बैठे रहता है समोरचा रुडावर रहदारी पाहत अब स्टेशन पे बैठा है तो प्लाट्फोर्म में पत्रिया है उन पत्रियों पर ट्रेद्स है और आज आ रही है जा रही है गरती है जो जाने आने की जो अस्तिति है वो सब बैटकर वहाँ पर देख रहा है और जब वो देख रहा है तो कैसे देख रहा है देखो हतावर डोकट है उन और द मिटले डोला नी हतावर डोकट है उन मतलब वो ऐसे कंडिशन में बैट कर और द मिटले डोला नी मतलब अपनी आखे मिच मिची करकर मतलब बारिक बारिक आखों से वो देख रहा है जो ट्रेन्स जाती है आती है उन ट्रेन्स को वो स्टेशन पर बैटकर देख रहा है अब जो सागर है वो जाके स्टेशन पर बेटा है एक डेक्स पर अपनी आखे बारी करके बेटा है बुजी-बुजी आखों से वो बेटा है और जब उस डेक्स पर उसे दिख रहा है कि एक छोटा सा जो बालक है वो बालक उसको कैसे स्थिति में दिख रहा है तर पाय मुर्पुन कसबसदो पले ले एका दमूल मतलब थंडी लग रही है उसे स्टेशन पर जो बच्चा है उस बच्चे को स्टेशन पर थंडी लग रही है और थंडी लगने के वजह से वो बेंच पर उस बाग पर जैसे सिकुड कर मतलब अपना पूरा जो देह है अपना जो पूरा शरीर है उस पूरे शरीर को वो कैसे ऐसे सिकुड कर बैठा है जैसा बालपन जैसा बालपन सुटैशन वर रहा कान तो वो जो बत्चा है वो जो स्टैशन पर लिक्स पर जो बत्चा सोया है जैसे शिकुडकर सोया है तो जैसे वह सिकुड के सोया है उतना ही उसका बालपन है इस शहरी जीवन की वज़े से इस भागदोर की जीवन की वज़े से जो बच्चा है जो जिसके माता पिता कुछ चीजे हासिल करने के लिए भाग रहे है और भागने के वज़े से उस बच्चे को टाइम नहीं दे पा रहे उस वज़े से उस बच्चे का जीवन भी जैसे वह सिकुड के बैटा हुआ है वैसा ही उसका जीवन यहां पर सिकुड गया है त्याची त्याला कलपना असावी की नसावी और यह सब चीजों की उस बच्चे को कलपना मतलब यह सब चीजे उस बच्चे को पता भी है या नहीं ऐसा प्रश्ण इस समुद्र को यहाँ पर हो रहा है, अब उस बच्चे को देख कर उस बच्चे के जीवन की कल्पना को सोच कर अब समुद्र क्या हुआ है तो खिन्न हो गया है और खिन्न होकर ओ स्माइल कर रहा है, हस रहा है आजे शिंद्डे ले पापने मिटुन गेतो और जो बुझी-बुझी आखो से जो बैटकर स्टेशन पर ये सब चीजें देख रहा है ट्रेंज को देख रहा है उस बच्चे को सिकुड के सोते हुए देख रहा है उसको अंदर से बहुत अस्वस्तता हो रही है और ये अस्वस्तता ये दुख लेकर समुद्र क्या कर रहा है हस रहा है और हस्ते हस्ते वो अपने जो भुजी भुजी आखे आखों से देख रहा है अब वो अपनी पल के बन कर देता है अब समुद्र जो उची उची बिल्डिंग्स देख रहा है बिल्डिंग्स में जो आंगन नहीं है बच्चे लोगों को खेलने के लिए वो उसने देखा है और जो बूड़े लोग है उनको हम लोग जो यंग पीडी है वो टाइम नहीं दे पा रही है ना अपने माता पिता को ना अपने बच्चों लोगों को यह सब चीजे देखकर जो सागर है जो समुद्र है उसे अब क्या काल जी अब उसे टेंशन हो रहा है कौन से चीज का टेंशन हो रहा है बालपना चीज जो बच्चों का जो बालपन है उस बालपन का और वयस करणचा अब जो ठक गए है अब जो बूड़े हो चुके है शहर के लोग तो उन बूड़े लोगों का भी इस सागर को इस समुद्र को यहाँ पर टेंशन हो रहा है जै सिकुड़ गया है और जो बुड़े लोग है उनके लिए सब के पास टाइम नहीं है और जो बुड़े लोग दुखी हो रहे है यह सब चीजे देखकर समुद्रों को यहाँ पर दुख हो रहा है सागर यहाँ पर दुखी होकर हस रहा है मतलब उसे समझ नहीं आ रहा है कि यह स शहर में सीमित हो गया है अब हमारी पोयम यहां पर कतम हो गई है अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए